Hello friends, मैं Savita Singh आज आप लोगों के साथ कुछ नए टॉपिक्स हैं जिनका डिस्कशन करूंगी। ये हमारा न्यू चैप्टर है। हमारा टॉपिक है Extensions of Mendelism. दूसरा टॉपिक हम लोग पढ़ने वाले हैं multiple alleles, ठीक है, और जीन इंटरेक्शंस क्या होते हैं, एलिलिक जीन इंटरेक्शंस क्या होते हैं, को डोमिनेंस क्या होता है, ओवर डोमिनेंस क्या होता है, लीथल एलिल्स क्या होता है। इसी तरह से इस चैप्टर के अंदर कई सारे टॉपिक्स दिए जिनके बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। आज हम लोग पढ़ेंगे कि मेंडलवाद जीन एवं पर्यावरण का विकास, मतलब कि Extensions of Mendelism, genes and environment, ये हमारे चैप्टर का नाम है जिसके बारे जिसके बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। अब हम लोग पढ़ने वाले हैं कि मेंडलवाद के विस्तार कैसे हुआ, Extensions of Mendelism क्या था, इनके बाद और साइंटिस्ट आए उनके बारे में जानने वाले हैं, ठीक है। तो पहले तो यूकैरियोटिक प्रजातियों में मेंडल के आनुवंशिकता को दो नियम अर्थात पृथक्करण का नियम और स्वतंत्र अवयवन का नियम। मेंडल जब पढ़ा रहे थे, मेंडल चैप्टर जब पढ़ा रहे थे तो हम लोगों ने देखा था ना, पृथक्करण का नियम पढ़ा था क्या था, स्वतंत्र अवयवन का नियम क्या था ये भी पढ़ा था, बहुत अच्छे से एक्सप्लेन की थी चीजें। तो उसी के बारे में बताया कि ये साधारण जो क्रॉस के परिणाम के पूर्वानुमान के लिए आधार बनाते हैं, मतलब कि जो नॉर्मल क्रॉस हम लोग कर रहे थे तो इन्होंने इसी इसी नियम से तो बताया था कि ऐसे क्रॉस हो रहा है, उनमें क्या एलिल्स आ रहे हैं, कौन सा डिफाइन हुआ था, लंबे पौधे छोटे, उनमें क्या कैरेक्टरिस्टिक्स आ रही थी, ये सारी चीजें देखी थी हम लोगों ने, कितना रेशियो बन रहा था जीनोटाइप का, फिनोटाइप का, होमोजाइगस, हेटेरोजाइगस, ये सारे टर्म्स हम लोगों ने पढ़ लिए थे। उसी के आगे कंटिन्यू कर रहे हैं। तो इनका जो ये आधार बताया था इन्होंने, इसी के नियम पे आधार बताया था कि साधारण जो क्रॉस होता है उससे जो लक्षण आते हैं, कैरेक्टर्स आते हैं, वही नियम का क्या कर रहे हैं, निष्कर्ष निकाल रहे हैं। लेकिन इन नियमों का वर्णन यह मानकर किया गया कि कारक मतलब कि जो फैक्टर्स होते हैं वो क्या है, जीवों की विशेषताओं का निर्धारण करता है। इन्होंने ये जितना भी इन लोगों इन्होंने मेंडल ने जो नियम बताए थे अपने, उसमें ये बताया, इस इस चीज को आधार लेके चले गए थे। These law have been described by assuming that the factor determining the characteristic of organism, मतलब कि फैक्टर कारक को लेकर के जो विशेषताएं जीवों में निर्धारित की जा रही थी उस, उसके बारे में बताया गया है, ठीक है। इसको लेकर के इस नियम को फॉलो किया गया था। लेकिन फिर आगे और एक साइंटिस्ट आए, कब आए, 1909 में डब्ल्यू जॉनसन ने इन कारकों का वर्णन करने के लिए जीन शब्द को लिया। अब जीन क्या होता है, जीन शब्द को गढ़ा था, मतलब कि जीन शब्द दिया था, किसने दिया था ये याद कर लीजिए, डब्ल्यू जॉनसन। डब्ल्यू जॉनसन जो थे 1909 मतलब 1909 में इन्होंने एक शब्द दिया था जीन। जीन क्या होता है, आप लोगों को पहले हमने जब चैप्टर पढ़ाया था इससे पहले वाला, उसमें बताया था जीन्स क्या होते हैं, तो उन्होंने एक शब्द दिया था जीन्स, ठीक है। मेंडल के अनुसार लक्षणों और कारकों के बीच वन रेशियो वन का अनुपात था। हालांकि बाद के शोध से पता चला कि कई अपवादों और परिवर्तनों के साथ मेंडेलियन द्वारा दिए गए सुझाव वंशागति के नियम की तुलना में जीन वास्तविक युग मतलब कि जीन से ज्यादा बताया गया। मेंडल ने तो जो नियम दिए थे वो फॉलो हो रहे थे, लेकिन सब मैंने आपको बताया था ना कुछ नियम में अपवाद आ रहे थे, सारे नियम के ऊपर मेंडल का नियम फॉलो नहीं हो पा रहा था। उसके बाद जो ये साइंटिस्ट आए थे इन्होंने जीन शब्द की उत्पत्ति की, ठीक है, जीन शब्द को दिया। इन्होंने बताया कि जीन से भी कुछ ना कुछ रेप्लिकेशंस में बदलाव हो रहे हैं, म्यूटेशंस हो रहा है, ये म्यूटेशंस के टॉपिक पढ़ाए थे ना, वो है। अब हम लोग जान लेते हैं कि जीन्स क्या है। अब सबसे हमने पहले तो ये जो जीन शब्द जाना इसी को इसी के बारे में जान लेते हैं कि जीन क्या होता है। सीधे शब्दों में जाने तो जो डीएनए, डीएनए का प्रोटीन जो पार्ट होता है, प्रोटीन पार्ट डीएनए का जो, जैसे हम लोग देखते नहीं है ऐसे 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 ही होता है, है ना, तो इसी का जो एक अलग डीएनए बना लेता है ना, ये डीएनए ऐसे ही तो बनता है, ऐसे होता है ना डीएनए का स्ट्रक्चर। तो ये जो प्रोटीन पार्ट होता है वो क्या होता है, डीएनए का जो प्रोटीन पार्ट होता है वही क्या होता है, जीन बनाता है, ठीक है। तो जीन चीज समझ में आ गई होगी कि जीन क्या होता है। डीएनए का जो प्रोटीन पार्ट बनाता है वो क्या होता है, जीन होता है, जीन। तो ये इतना तो समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं, डीएनए से बना जो प्रोटीन होता है डीएनए का, वो क्या होता है, जीन होता है। अब जानते हैं कि जीन, अब हम लोगों का नेक्स्ट टॉपिक है multiple alleles क्या होता है। अब एलील्स भी तो जीन से ही कहीं ना कहीं कोरिलेट कर रहे हैं, इसीलिए आप लोगों को पहले ही मैंने जीन्स बता दिया कि जीन क्या होता है। तो हम लोगों को पढ़ना ये है, आज का टॉपिक पहला हमारा क्या है, multiple alleles. Multiple alleles मतलब बहुविकल्पी एलील्स क्या होते हैं, इसके बारे में हम लोगों को जानना है। बहुविकल्पी एलील्स क्या होते हैं, मल्टीपल जीन्स। इसका ये इमेज भी एक दिया है। Three or more alleles of the same gene, मतलब कि एक ही जीन पर दो या दो से ज्यादा जो एलील्स होते हैं उनको हम लोग क्या बोलते हैं, multiple alleles बोलते हैं। डेफिनेशन समझ में आई, three or more alleles of the same gene, एक ही जीन के ऊपर जो दो या दो से ज्यादा एलील्स होते हैं वो क्या होते हैं, multiple alleles होते हैं, ठीक है, उसको हम लोग बोलते हैं multiple alleles. अब ये देखो जीन है, इमेज दिया हुआ है, ठीक है। अब इस पे ए प्लेसेस दी हुई है, है ना, ये क्या हो गए, एलील्स हो गए। अब एलील्स नंबर ऑफ में हो सकते हैं, कई कई नंबर्स में हो सकते हैं, एक ही एलील्स नहीं होगा, दो या दो से ज्यादा। अब वो बहुत सारे भी हो सकते हैं एलील्स, पर डिपेंड करता है ऑर्गेनिज्म कैसा है, ठीक है। अब हम लोग थोड़ा सा जान लेते हैं कि ये इसकी खोज किसने की थी, कहाँ से आया था ये शब्द, क्यों जरूरत थी, ये सारी चीजें देख लेते हैं, ठीक है। तो पहला है हमारा multiple alleles. आनुवांशिकी के प्रारंभिक इतिहास में बेटसन जो कि 1906 में दावा किया कि मेंडेलियन कारक स्वतंत्र अस्तित्व के थे, ठीक है, और यह किसी विशेष कारक या जीन की उपस्थिति या अनुपस्थिति क्रमशः प्रभाविता और अप्रभाविता को निर्धारित करता है, ठीक है। इन्होंने ये बताया कि ये जो मेंडल का, ये जो साइंटिस्ट आए थे बेटसन, इन्होंने ये बताया कि जो मेंडल थे इन्हें, इन्होंने जो अपना प्रयोग किया था या जो अपना निष्कर्ष बताया था वो किसी एक पर्टिकुलर उपस्थिति किसी, अ, की विशेष कारक या जीन की, किसी विशेष कारक कंडीशंस हो सकती है या किसी जीन की जो उपस्थिति होती है उसके बारे में बताया कि उनकी उपस्थिति अनुपस्थिति या प्रभावी हो रहा है कोई कारक या नहीं प्रभावी हो रहा, उस पर डिपेंड करता है, निर्धारित करती है। हालांकि जैसे ये स्पष्ट किया, स्पष्ट हो, हो गया कि जीन एक रैखिक रूप में गुणसूत्रों से जुड़े हुए थे, तब उपस्थिति और अनुपस्थिति परिकल्पना की पूरी तरह से आलोचना भी हुई। अभी तक हम लोग ये जान रहे थे कि भाई जी जीन्स होते हैं, हेटेरोपेयर्स होते, एक्स एक्स था या कैपिटल टी स्मॉल टी था, होमोजाइगस थे, और उसमें जब हम लोग क्रॉस करवा रहे थे दो जाइगोट बन जा रहे थे, कैपिटल टी स्मॉल टी, फिर क्रॉस करवा रहे थे तो एक करेक्टर शो हो जा रहा था। हम लोग ये चीजें जान रहे थे। लेकिन जब हम लोगों को ये आगे जो बेटसन थे, जब इन्होंने ये चीजें पता लगाई कि ये एक, एक अपनी एक रैखिक फॉर्म में होते हैं, मतलब कि लीनियर फैशन में होते हैं। Uh, however, as soon as it become clear that genes were linked with the chromosome in linear fashion, then the presence and absence hypothesis were criticized badly. फिर उनकी परिकल्पना की बहुत बुरी तरह से आलोचना भी की गई थी, लेकिन, अ, आ, कुछ चीजें उनके जो प्रयोग थे उस पर सही भी तो थी, तो उसको पूरी तरह से रद्द भी नहीं किया जा गया, ठीक है। उसके बाद देखते हैं उस समय बहुविकल्पीय एलील्स भी खोजे गए थे। उसी टाइम पर हमारे क्या मल्टीपल एलील्स जो थे उनकी खोज की गई थी, और ज्यादातर मामलों में लक्षणों के एक विशेष सेट के लिए एक द्विगुणित व्यक्ति, द्विगुणित बता चुके हैं डिप्लॉयड इंडिविजुअल क्या होता है, डिप्लॉयड इंडिविजुअल क्या होता है, द्विगुणित, ठीक है। दो अलग अलग एलील्स हो सकते हैं, जैसे कि एक, अ, फीमेल है एक मेल है, मतलब कि एक मान लो फादर हुई एक मदर हुई, तो एक एलील्स इनसे आएगा और एक एलील्स इनसे आएगा। एलील्स के बारे में बता चुके हैं ऊपर क्या है, जो, जो जीन्स के ऊपर जो अटैच होते हैं वो एलील्स होते हैं। तो एक जैसे हम लोग कैपिटल टी और स्मॉल टी कर रहे थे ये था, तो जब हम लोग अलग कर रहे थे तो एक जाइगोट इधर कैपिटल टी का आ जा रहा था, एक स्मॉल, तो मतलब एक एलील्स इनके पास आया एक इनके पास आया। तो यही यहाँ पे कहा गया है डेफिनेशन में कि एक विशेष सेट के लिए द्विगुणित व्यक्ति में केवल दो अलग-अलग एलील्स हो सकते हैं। डिप्लॉयड, डिप्लॉयड इंडिविजुअल में सिर्फ दो अलग-अलग एलील्स हो सकते हैं, एक, एक इसमें फादर से आया और एक मदर से आया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, फिर क्या कहा गया, एल क्यूनिट, एल क्यूनिट उन्नीस सौ नाइनटीन हंड्रेड फोर में prove that more than two allelic form of a genic might map to the same locus and it is not always restricted to two in number. This is known as a multiple allelism. इन्होंने बताया कि इन्होंने एल क्यूनिट ने 1904 में सिद्ध किया कि एक जीन के दो से अधिक युग्मक रूप मानचित्र में एक ही स्थान पर हो सकते हैं। मतलब कि जो एलील्स है वो बहुत सारे भी हो सकते हैं, ऐसा कहीं नहीं है कि एक ही होगा, दो या दो से नंबर ऑफ क्वांटिटी में कितने भी क्वांटिटी में एलील्स हो सकते हैं। लेकिन डिप्लॉयड जब है, डिप्लॉयड एनिमल है तो क्या होंगे, दो ही एलील्स हमने अभी आपको दिखाया। इसी तरह जितने जिस तरह का इंडिविजुअल होगा उसी तरह से एलील्स के नंबर्स बढ़ भी सकते हैं। तो जब इससे पहले जब हम लोगों ने इमेज देखी थी, डिप्लीकेशन वगैरह देखे थे ना, तो उसमें यही चीजें बताई गई थी उस इमेज में, ठीक है। तो हमने बताया इसी को उन्होंने क्या कहा, बहुविकल्पी एलील्स के रूप में इसी को जाना गया, ठीक है। आगे हम लोग इसके कुछ पॉइंट्स देख लेते हैं। देख लेते हैं multiple alleles, जो अभी आप लोगों को समझाया multiple alleles क्या होते हैं। नंबर ऑफ एलील्स, दो या दो से ज्यादा जो एलील्स होते हैं जीन के ऊपर उनको बोलते हैं multiple alleles, ठीक है। More than two alternative form of one gene, एक ही जीन में जो एक से ज्यादा अल्टरनेटिव होते हैं उनको बोलते हैं multiple allele. Location on same locus of homologous chromosome, locus का मतलब क्या है, लोकेशन, ठीक है। लोकस से आप लोगों को कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए कि लोकस क्या है। लोकस का मतलब कि जो लोकेशन दिखा रहा है, एक होमोलोगस जो क्रोमोसोम है, जो ऊपर अभी हमने इमेज बनाई थी वहां पे देखा था ना, एक होमोलोगस जो क्रोमोसोम है, दिखा देते हैं एक बार और, ये है होमोलोगस क्रोमोसोम है, उसमें जो एक पर्टिकुलर प्लेस दिखाई जा रही है, है ना, ये प्लेस दिखाई जा रही है, ये एलील्स की प्लेस दिखाई जा रही है, ठीक है। Same locus of homologous chromosome, homologous क्या थे, हेट्रोजाइगस क्या थे, होमोजाइगस क्या थे, बताया था ना। तो ये जो होमोलोगस क्रोमोसोम होते हैं उसमें जो लोकेशन दिखाते हैं किसकी, सेम लोकेशन जो दिखा रहे हैं लोग उसकी, वो जीन्स की, उसको बोलेंगे, ठीक है। हमने पहले बता दिया जीन्स की डेफिनेशन, multiple alleles की डेफिनेशन क्या है, फिर लोकेशन जो होमोलोगस के क्रोमोसोम पे होती है वो बताया। अब इसका रीजन क्या है, म्यूटेशन है, उत्परिवर्तन है। ये जो सारे परिवर्तन हो रहे हैं जीन्स की में, ये क्या हो, किसकी वजह से हो रहे हैं, म्यूटेशन की वजह से। अब इनमें कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ लेते हैं। कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, तो पहला पॉइंट है a diploid individual contain two alleles and gametes contain one alleles for a character. मतलब कि एक डिप्लॉयड जो इंडिविजुअल है, मान लीजिए ये है डिप्लॉयड है, है ना, अब ये एक मान लीजिए ये फादर से हमने ले लिया कैपिटल टी और मदर में आया स्मॉल टी, है ना, दो हो गए, एक फादर से आ गया और एक मदर से आ गया, ठीक है। तो ये डिप्लॉइड इंडिविजुअल हो गया और इसमें टू एलील्स आ गए, ये एक एलील से हो गया, एक एलील से हो गया। Gametes contain one alleles for a character. ये मैं, मैंने जो आप लोगों को बताया इमेज में, इसका मतलब ये है कि जो दो, एक डिप्लॉइड कंडीशन थी इंडिविजुअल की, उससे जो एक एक करेक्टर एक फादर में से आया और एक मदर में से आया, जो ये कंडीशन एक एक की आई, इसी को वो यही यहाँ पे इस सेंटेंस में समझाया गया है, ठीक है। Diploid individual contain two alleles and gametes contain one allele for a character, ठीक है, इतना समझ में आ गया। दूसरा कह रहा है कि they show meristematic type of germinal variations. अब जर्मिनल वेरिएशंस क्या होता है, मेन पॉइंट हमारा ये जर्मिनल वेरिएशंस क्या है, जो एक पेरेंटल है उनसे बच्चों में आया, फिर बच्चों से बच्चों में आया, जो पीढ़ी दर पीढ़ी वेरिएशंस आ रहे हैं, परिवर्तन हो रहे हैं। जब ये इवोल्यूशन वगैरह पढ़ते हैं तो वहां हम डीप में पढ़ते हैं कि वेरिएशंस क्या होता है। अभी शॉर्ट में जानते हैं कि एक पेरेंट है, पेरेंट से एक डॉटर बच्चे में आया, फिर अगली पीढ़ी में आया, तो इसी को बोलते हैं मेरिस्टेमेटिक टाइप। एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जो चेंजेस आ रहे हैं या जीन्स आ रहे हैं, एलील्स परिवर्तित होके आते जा रहे हैं, वो क्या हो गए, ये इस पॉइंट में ये चीज बताई गई, ठीक है। तो ये इनके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स थे। पहला बता दिया कि डिप्लॉइड इंडिविजुअल से एक एक एलील्स दोनों से आ गए। उसके बाद फिर हमने बताया मेरिस्टेमेटिक टाइप का जर्मिनल वेरिएशंस कैसा होता है, मेरिस्टेमेटिक टाइप का होता है। ऑब्जेक्टिव टाइप में पूछ सकता है कि मेरिस्टेमेटिक टाइप का वेरिएशंस किस में होता है, तो आप लोग बता देंगे कि जो multiple alleles होते हैं उसके कैरेक्टरिस्टिक्स में मेरिस्टेमेटिक टाइप का होता है, ठीक है। उसके बाद हमारा थर्ड पॉइंट है all multiple alleles occurs on same gene locus of same or homologous chromosome. कह रहा है कि जो multiple alleles होते हैं occurs on same gene locus. Locus का मैंने बता दिया कि कहने का सेंस उसका क्या है, लोकेशन से है, ठीक है। ऑफ सेम और होमोलोगस क्रोमोसोम। होमोलोगस क्रोमोसोम तो पहले ही बता चुके हैं। अब हम लोग मान लेते हैं एक एग्जांपल हम लोग ले लेते हैं, किसका, ब्लड का ले लेते हैं। ब्लड में देखो नंबर ऑफ एल होते हैं ना एलील्स, ब्लड का देख लेते हैं, जो multiple alleles होते हैं एक ही जीन्स पे एक ही होमोक्रोमोसोम है और उस पे नंबर ऑफ एलील्स के जो आ, आ रहे हैं उसको क्या बोलेंगे, होमोलोगस क्रोमोसोम। ये भी एक कैरेक्टरिस्टिक्स है किसका, आ, आपका multiple alleles का। तो हम इसका एग्जांपल ब्लड में समझते हैं तो वहां से हमें चीजें और अच्छे से क्लियर होंगी। दिखाते हैं आपको, एक इमेज मैंने आप लोगों के लिए सेट कर रखी है ताकि बताने से ज्यादा इमेज से क्लियर हो जाती हैं चीजें। अब जैसे हम लोग multiple alleles के लिए एक एग्जांपल ब्लड लेते हैं। अब ब्लड में देखते हैं हम लोग, ये आई है, ये क्या है, एंटीजन होता है, लेकिन इसमें जो हम लोग आई जो होता है ये क्या एक एलिल्स है, इसके ऊपर एलिल्स कौन कौन से और एंटीजन इस पे एलिल कौन से होते हैं, ए होता है, बी होता है या ओ होता है, ठीक है। ये होता है ना, जैसे हम किसी से पूछते हैं कि आपका ब्लड ग्रुप क्या है, तो कोई बताता है मेरा ए ब्लड ग्रुप है, कोई बी बताता है, कोई ए बी बताता है या कोई ओ बताता है, है ना। ए बी तो यहाँ पे को डोमिनेंस जो था ये तो मिलजुल के आया है, तो ये को डोमिनेंस का एग्जाम्पल होगा ए बी। लेकिन हम लोग जब ब्लड पढ़ रहे हैं तो ये आई क्या है, एक एंटीजन है और जिसके ऊपर कौन कौन से एलिल्स हैं, एक नंबर ऑफ एलिल्स है, ए भी है, बी भी है और ओ भी है। तो ये क्या हो रहा है, नंबर ऑफ एलिल्स आ रहे हैं। हम इतनी देर से यही तो आप लोगों को समझा रहे हैं कि जो क्रोमोसोम के ऊपर जो नंबर ऑफ एलिल्स होते हैं वही क्या होता है, multiple alleles होता है। तो हम लोगों ने एग्जाम्पल देख रहे हैं किसका, ब्लड का देख रहे हैं, है ना। आई क्या है, एक है और उसके ऊपर नंबर ऑफ multiple alleles मैंने दिखा दिया, ये एक एग्जाम्पल हो गया मल्टीपल ऑफ एलिल्स का, ठीक है। इसी तरह से बहुत सारे एग्जाम्पल्स हमारे पास हैं। तो एक ये की कॉन्सेप्ट देख लेते हैं, multiple alleles is when more, multiple alleles is when more than two alleles can code for a gene. जब दो से ज्यादा एलिल्स हो गए तो वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, जीन को रिप्रेजेंट। जैसे आई वाला एग्जांपल मैंने समझाया, इसके ऊपर ए भी हो सकता है, बी भी हो सकता है, ओ भी हो सकता है, ए बी को डोमिनेंस का हो जाएगा, है ना। तो ये देखिए एक हम यहाँ पे इमेज लगा रखे हैं, इसमें देखिए ब्लड टाइप कैसा है, ए है, है ना, लेकिन इसमें एंटीबॉडी कैसे होते हैं, बी। जब हम लोग आप लोगों को ब्लड ग्रुप या ब्लड वाला चैप्टर पढ़ाएंगे तो उसमें डीप में पढ़ेंगे। अभी हम लोग देख लेते हैं जब किसी का ब्लड ग्रुप ए होता है तो उसमें एंटीबॉडीज हमेशा कैसे होते हैं, बी टाइप होते हैं, है ना, तभी तो। और फिर ये एंटीजन कैसे हो, एंटीजन हमेशा सेम होते हैं ब्लड ग्रुप के, लेकिन एंटीबॉडी क्या होते हैं, अपोजिट होते हैं। तो ये रेड ब्लड सेल्स हो गई, ठीक है। लेकिन यहाँ पे देखो ब्लड ग्रुप कैसा है, बी है, लेकिन एंटीबॉडी कैसी हो गई, ए हो गई, है ना, और एंटीजन बी ही का रहेगा। जो ब्लड ग्रुप होता है वही एंटीजन होता है, लेकिन एंटीबॉडी चेंज हो जाते हैं। अब यहाँ पे हम लोग ब्लड ग्रुप ए भी देखेंगे जब, तो इसमें हमने क्या देखा, एंटीजन कैसा है, ए है और एंटीजन बी है। जो ब्लड ग्रुप ए बी होता है उसमें दो एंटीजन पाए जाते हैं, यही तो multiple alleles हैं, यही तो एग्जाम्पल आप लोगों को समझा रहे हैं। यहाँ पे देखिए ए भी है और बी भी है, दोनों हो गए। यहाँ पे देखो ए था फिर भी एंटीबॉडी बी था, यहाँ पे बी था तो एंटीबॉडी ए था, मल्टीपल नंबर में आ रहे हैं ना। और यहाँ पे देखिए जो ब्लड ग्रुप ओ होता है उसमें एंटीबॉडी बी एंटीबॉडी है और एंटीबॉडी ए है, रेड ब्लड, और एंटीजन कोई नहीं होते। किसमें, ब्लड ग्रुप ओ में कोई एंटीजन नहीं होते। वही मैंने बोला जब आप लोग ब्लड चैप्टर पढ़ेंगे तो उसमें आप लोगों को चीजें और अच्छे से बताई जाएंगी, ठीक है। और यहाँ पे एंटीबॉडी एक भी नहीं होते ए बी में, तभी तो ये कहते हैं कि ये सर्वग्राही होते हैं, रिसेप्टर होते हैं, मतलब ये सबसे ब्लड ग्रुप ले सकते हैं, ब्लड ले सकते हैं, है ना। और ओ क्या होता है, सर्वदाता होता है, डोनर होता है, ये सभी को ब्लड ग्रुप है क्योंकि इनके अंदर एंटीजन नहीं होते। एंटीजन होता तो क्लॉटिंग होती, पर यहाँ पे तो एंटीजन है ही नहीं तो क्लॉटिंग कैसे होगी। यहाँ पे भी एंटीबॉडीज नहीं है तो यहाँ पे भी क्लॉटिंग नहीं हो रही है, है ना। तो ये है मल्टीपल एलील का एग्जाम्पल। तो हम लोगों ने पढ़ा all multiple alleles occurs on same gene locus of same और होमोलोगस क्रोमोसोम। जैसे कि हम लोगों ने बताया कि एक ही जो क्रोमोसोम्स हैं इनके ऊपर जो अलग-अलग स्पेस होती है, प्लेस होती है, इनको क्या बोलते हैं, एलिल्स बोलते हैं। मान लीजिए ये हमारा, हम लोग जब मटर का कर रहे थे प्रयोग तो हम लोगों ने मटर के कलर को आर और स्मॉल are जो रिंग थे, गोल थे, वाइट थे, ग्रीन थे और रिंग थे, उनको स्मॉल are से रिप्रेजेंट किया था, और जो येलो थे और राउंड शेप में थे उनको कैपिटल आर से रिप्रेजेंट किया। मान लेते हैं यही दो जीन्स हैं तो ये दोनों की लोकेशन हम लोगों ने दी, तो इससे क्या होगा, एक कैपिटल आर का है और एक स्मॉल are का है, इसकी लोकेशन कहीं भी हो सकती है। जैसे यहाँ एक बड़ा सा दिखा देते हैं, मान लीजिए ये है, ये है, यहाँ पे कैपिटल ए है, ये क्या होता है, हमेशा क्या होता है, ये डोमिनेंट होता है, ठीक है। और ये क्या होता है, रिसेसिव होता है, जिसका प्रभाव नहीं आ पा रहा था ना फर्स्ट जनरेशन, या यहाँ पे कैपिटल भी है, यहाँ स्मॉल भी ले लिया हम लोगों ने, ये भी सब क्या है। और जरूरी नहीं कि कैपिटल ए वाले ही इधर आएंगे, ये इधर भी आ सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। जैसे अब हम लोग क्यों ले लेते हैं यहाँ, तो यहाँ पे कोई हम स्मॉल क्यों ले सकते हैं, इसकी प्लेस इधर भी आ सकती है, ऐसा नहीं है कि कैपिटल वाले ही इधर लेंगे या डोमिनेंट वाले ही इधर आएंगे, स्मॉल वाले इधर आ जाएंगे, ऐसा कुछ कंपलसरी नहीं है। हम्म? फिर उसके बाद हमारा ये था कि there, there may be many alleles of genes is in a population but in diploid individual only two alleles of a gene are present on same locus of homologous chromosome. वही बताया कि कई सारे नंबर्स में हो सकते हैं, लेकिन डिप्लॉयड कंडीशन में दो ही होते हैं एलील्स। तो वही जो अभी आप लोगों को ऊपर समझाया वही चीज़ यहाँ पर भी है। फिर हम लोग अब अभी तक तो हम लोगों ने जाना कि मल्टीपल एलील्स क्या होते हैं। अब हम लोग मल्टीपल एलील्स के हम लोगों ने ब्लड ग्रुप का जो है एक एग्जाम्पल जो सबसे इम्पॉर्टेंट है, पूछ भी, पूछा भी जा सकता है एग्जाम में, उसके बारे में देखा। उसी से रिलेटेड कुछ और एग्जाम्पल्स हैं जो देख लेते हैं तो आप लोगों को मल्टीपल एलील्स और ही अच्छे से समझ में आएंगे। फिर हम लोग आगे चलते हैं, इनके जो डिफरेंट टाइप ऑफ एग्जाम्पल्स दिए हैं, हमारी जो Thakur Publication की बुक है, Thakur Publication की जो बुक है उसमें इसमें ढेर सारे एग्जाम्पल्स दिए हैं मल्टीपल एलील्स के, तो उसके बारे में एक एक एग्जाम्पल के बारे में देख लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं ड्रोसोफिला। ड्रोसोफिला के पंख का एग्जाम्पल देखते हैं। जब हम लोगों ने इससे पहले का जो वीडियो देखा था उसमें हमने ड्रोसोफिला के आई कलर के बारे में डिस्कस किया था, तो वही आई कलर का डिस्कशन यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं। एलिल्स में एलिल्स के थ्रू कैसे अलग-अलग फॉर्म हुए हैं, वो एलिल्स के बारे में तो हमने इससे पहले के वीडियो में नहीं पढ़ा था ना। अब उसी का अलग फॉर्म देखते हैं। ड्रोसोफिला, ड्रोसोफिला के पंख सामान्यतः ड्रोसोफिला के लंबे पंख होते हैं। ज्यादातर जो हम लोगों ने ड्रोसोफिला एक मक्खी थी उसमें देखा लंबे पंख होते हैं। उत्परिवर्तन मतलब कि म्यूटेशन अलग-अलग मक्खियों में एक ही स्थान पर दो बार होता है। यही तो बता रहे हैं इतनी देर से कि ये क्रोमोसोम पर एलिस एक से ज्यादा भी हो सकते हैं, यही तो बता रहे हैं। तो वही तो इस लाइन में क्या कहा गया है कि ड्रोसोफिला के लंबे पंख होते हैं, उत्परिवर्तन अलग-अलग मक्खियों में एक ही स्थान पर दो बार होता है। ठीक है, एक में लुप्तवेशी मतलब कि कम पंख होते हैं और अन्य में उत्परिवर्तन के कारण ठूंठ के समान मतलब कि थोड़ा सा विकसित हुए पंख, मतलब एक में बहुत ही कम विकसित है और एक में थोड़ा सा और ज्यादा विकसित हो गया। ठीक है, इस तरह की मक्खी के बारे में बता रहा। लुप्तवेशी पंख और, और एंटीलर्ट्स दोनों एक ही सामान्य जीन के युग्मक हैं, मतलब कि जीन एक ही है, उसके ऊपर दोनों का अलग-अलग एलिल्स है। ठीक है, इस प्रकार वे सामान्य जीन के लिए अप्रभावी होते हैं। अब दो दिया है, एक लुप्तवेशी है, एक एंटीलर्ट्स है, तो दोनों में से एक का ही तो प्रभाव आ रहा है, तो उसी प्रभाव का दिखा रहा है। तो हम लोग कह रहे हैं कि एक का प्रभाव क्या होगा, प्रभाव आएगा, और दूसरा अप्रभावी, प्रभाविता और अप्रभाविता हम लोगों ने बहुत अच्छे से पढ़ा है कि डोमिनेंस क्या होता है, रिसेसिव क्या होता है, है ना। अब हम लोग देखते हैं कि जो ये हमारा चिन्ह वीजी का उपयोग लुप्तवेशी, मतलब कि if the symbol VG is used denote vest, vestigial wings, vestigial जो विंग्स है उसको हम लोग किससे रिप्रेजेंट करने वाले हैं, वी से। ठीक है, उसके बाद दूसरा आता है वीजीए, इसको एंटीलर्ट्स, जो एंटीलेट्स विंग्स हैं, एक तो वेस्टिजियल हो गया मतलब कि लुप्त वेस्टी जो है उनको वी से जी से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, और एक जो वेस्टी एंटीलेट्स विंग्स है उनको वीजी ए से रिप्रेजेंट कर ले रहे हैं। ठीक है, किस लिए क्रॉस करवाएंगे तो देखने के लिए। फिर उसके बाद और जो हमारे सामान्य एलिल्स को किससे, प्लस से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, यही है। ड्रोसोफिला की तीन प्रजातियां हैं, एक लंबी, एक लुप्तवेशी, एक एंटीलेट्स, मतलब कि there are three races of Drosophila, long, vestigial और एंटीलेट्स। ठीक है, लॉन्ग, वेस्टिजियल और एंटीलेट्स। अब हम लोग लॉन्ग को किससे रिप्रेजेंट करेंगे, प्लस प्लस से। ठीक है, जो वेस्टिजियल थे मतलब कि लुप्त, लुप्तवेशी पंख थे, मतलब कि जो थोड़े से विकसित हो रहे थे उनको किससे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, वी और जी से। ठीक है, उसके बाद जो एंटीलेट्स थे उनको किससे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, वी जी ए से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ठीक है, तो इस तरह से क्रॉस करवाएंगे तो हम लोगों को अलग-अलग करेक्टर इजिली शो करेंगे। अगर हम लोग एक ही नंबर लेकर के चलेंगे तो हम लोगों को करेक्टर कैसे शो करेगा, पता ही नहीं चलेगा किसका प्रभाविता आ रहा है, किसका प्रभावी हो रहा है, है ना। इसलिए अलग-अलग तरीके से डिनोट किया गया है।
तो ये चीज भी याद रखनी होगी कि लॉन्ग को किससे कर रहे हैं, प्लस प्लस से कर रहे हैं, वेस्टिजियल को किससे कर रहे हैं, वीजी से कर रहे हैं, और एंटीलेट्स को किससे करते हैं रिप्रेजेंट, वीजीए से। ये हमारा एक डायग्राम ड्रोसोफिला का। तो हम लोगों ने बताया कि जो लॉन्ग होते थे ड्रोसोफिला उनको हम लोग प्लस से रिप्रेजेंट करते थे, वेस्टिजियल को किससे रिप्रेजेंट करते थे, है ना। तो उसी का क्रॉस करवाते हैं लॉन्ग विंग ड्रोसोफिला, मतलब कि लंबे पंखों वाली ड्रोसोफिला, और दूसरी हमारी वेस्टिजियल विंग ड्रोसोफिला, मतलब कि लुप्तवेशी पंखों वाली ड्रोसोफिला। इन दोनों में क्रॉस करेंगे, इनको प्लस प्लस से रिप्रेजेंट कर रहे हैं और इनको वीजी से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है। तो एफ वन जनरेशन में जब हमने क्रॉस करवाया इनका तो हमें क्या मिला, वीजी मिला और प्लस मिला, ये लॉन्ग विंग हो गए। यहाँ पे भी वीजी और प्लस मिला, ये स्वनिषेचन करेंगे, स्वनिषेचित करेंगे तो ये क्या हुआ, हमें कैसे मिले, तीन लॉन्ग विंग्स मिले और एक वेस्टिजियल मिला, मतलब कि लुप्तावेशी पंखों वाला ड्रोसोफिला। लुप्तावेशी कैसे थे, जिसमें बहुत छोटे से पंख थे, और जो लॉन्ग विंग वाले थे उनमें क्या थे, लंबे पंख थे, ठीक है। तो क्रॉस करवाने पे हमें ये मिला थ्री रेशियो वन का रेशियो मिला। उसके बाद फिर हम लोगों ने क्रॉस करवाया एफ वन और एफ टू का दोनों का रेशियो निकल के आ गया, है ना। उसके बाद दोबारा जब क्रॉस करवाया हमने लंबे पंखों वाली मक्खी का लॉन्ग विंग फ्लाई, और दूसरी हमारी कैसी हो गई, अल्टर्ड विंग्स, मतलब कि एंटीलेट पंखों वाली मक्खी, ठीक है। इनका जब क्रॉस करवाया तो इनको हमने बताया था किससे रिप्रेजेंट करेंगे, वीजी ए से रिप्रेजेंट कर रहे थे, और इनको किससे कर रहे थे, प्लस प्लस से। जब हमने क्रॉस करवाया तो देखा कि ये लॉन्ग विंग और ये सेल्फ मेटिंग क्रॉस करवाने पे यहाँ भी हमें कौन सा रेशियो मिल रहा है, तीन लॉन्ग विंग मिल रही है और एक एल्टिलेट। कि इससे निष्कर्ष ये निकल के आया कि जब हम इनके साथ करें तो लुप्तवेशी का भी, लुप्तवेशी जो था उसका भी एक ही हमारे पास प्रभावी हो रहा था, और बाकी सब प्रभावी किसमें, किसका गुण आ रहा है, जो लॉन्ग विंग वाली ड्रोसोफिला थी, लंबे पंखों वाली ड्रोसोफिला थी, उनका ही हमारा प्रभाव, प्रभावित और अप्रभावित तो मैं ऑलरेडी आप लोगों से डिस्कस कर चुकी हूँ। तो ये देखा गया कि जो लंबी वाली थी ये ज्यादा रिसेसिव थे डोमिन, और ये रिसेसिव गुण किसका था, लुप्तवेशी वाली वेस्टिजियल का था, और डोमिनेंट किसका ज्यादा हो रहा था, जो लंबे पंखों वाली थी हमारी मक्खियां। तो ठीक है, इसी तरह से हमने फिर दूसरी मक्खी के साथ भी करवाया जब एंटीलेट के साथ, तो उसमें भी सेम यही चीज देखी गई, थ्री रेशियो वन का रेशियो आया सामने, ठीक है। तो ड्रोसोफिला में कई एलील्स की वंशागति की प्रस्तुति हम लोगों ने यहाँ पे इस इमेज के थ्रू देख ली। इससे पहले हम लोगों ने डिस्क्राइब भी ऊपर कर लिया था। एक लुप्तावेशी पंखों वाली जो मक्खी थी जिसको वीजी से रिप्रेजेंट कर रहे थे, ये आप लोग डायग्राम अपने आप से भी बनाकर दूसरा मैं लेकर के भी क्रॉस करवा सकते हैं, जरूरी नहीं कि जो यहाँ पे लिया गया उसी से, अपना भी सीसी ले सकते हैं, एच ले सकते हैं, जिससे आप लोगों को कंफर्टेबल हो वो डायग्राम में अपने आप बना के कर सकते हैं। तो अब हम लोगों ने वहां पे लंबे पंखों वाली देखा था और लुप्तावेशी देखा था। अब यहाँ पे हम लोग लुप्तावेशी पंखों वाली मक्खी लेंगे और एंटीलिड लेंगे, जिसमें थोड़े से पंख थे ठूंठ की तरह और एक जिसमें थोड़े से और ग्रोथ थी। तो इन दोनों पंखों के वाली मक्खियों का जब हम लोगों ने क्रॉस करवाया तो एफ वन जनरेशन में क्या देखा, वीजी और वीजीए दोनों आए इंटरमीडिएट में, और सन स्टेशन वीजी और वीजीए दोनों आएंगे। क्रॉस करना बता चुके हैं, इसलिए यहाँ पर बार बार हम क्रॉस करके नहीं बता रहे हैं, ठीक है। एफ टू में क्या देखा, वीजी वीजी दोनों का गुण ये किसका आ रहा है, लुप्तावेशी का आ रहा है। यहाँ पे क्या आ रहा है, वीजी और वीजीए दोनों आ रहा है। यहाँ पे भी वीजी और वीजी, ये क्या हो रहा है, इंटरमीडिएट हो रहा है। मतलब कि फिनोटिपिक तो सेम होगा लेकिन जीनोटिपिक में क्या हो रहा है, बदलाव आ रहा है। जीनोटिपिक फिनोटिपिक ये भी बता चुकी हूँ। और एंटीलेट में यहाँ पे थ्री का रेशियो आ रहा है, ठीक है। तो one ratio two ratio three हमारा बन गया किसका, जब हमने लुप्तावेशी और एंटीलेट पंखों को वाली मक्खियों का क्रॉस करवाया था, ठीक है। तो एक डायग्राम ये है हमारा लुप्तावेशी और एक एंटीलेट पंखों वाली मक्खी के बीच क्रॉस का प्रतिनिधित्व ड्रोसोफिला के पंखों में।